हेलो दोस्तों, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम आपका एक चैप्टर था राष्ट्रवादी आंदोलन के चरण, तो आपके इस चैप्टर का सेकंड लेक्चर आज हम देखेंगे और सेकंड लेक्चर के तहत आपका पूरा का पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। प्लीज़ video को पूरा देखना। देखिए फर्स्ट लेक्चर आपने देखा है तभी सेकंड समझ में आएगा, तो प्लीज़ आप फर्स्ट लेक्चर को ज़रूर देख लें। तो फर्स्ट लेक्चर आप पहले देख लें तभी आपको ये लेक्चर समझ में आएगा। यहाँ पर हम बात करें अगर फर्स्ट लेक्चर की, तो फर्स्ट लेक्चर में हमने उदारवादी विचारधारा को पूरी तरह पढ़ लिया था। हमने स्टार्टिंग की थी कि किस तरह से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उदय हुआ और शुरुआती जो चरण था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, उसमें उदारवादी नेता प्रमुख थे। उदारवादी वो नेता थे जो शांति के रास्ते पर चलते हुए, कानून के दायरे में रहते हुए सरकार से सुधार की मांग करते थे। प्रार्थना पत्र वगैरह के जरिए सरकार से अनुरोध किया जाता था कि सरकार निम्न निम्न चीज़ों में या कोई भी हो सकता है तो उसमें सुधार करे। लेकिन अब हम बात करेंगे उग्र उग्र उदारवादी को तो हमने काफ़ी अच्छे से समझ लिया था। आज हम बात करेंगे उग्रवाद की। उग्र राष्ट्रवाद का उदय। अब उग्र राष्ट्रवाद क्या है, इसका उदय कैसे हुआ, तो ध्यान से समझिए। सिंपल सी बात है, उदारवादी के विपरीत ये विचारधारा है उग्र राष्ट्रवाद की विचारधारा। ये इसका मानना था कि जो स्वराज्य है, जो स्वतंत्रता है, जो स्वशासन है, वो मांगने से नहीं बल्कि संघर्ष से प्राप्त होगा। ऐसी विचारधारा इसकी थी। ये शांति के रास्तों पर चलने को तैयार नहीं थे। अब इनका उदय कैसे हुआ, इन सभी बातों को अब हम समझ लेते हैं। तो उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में विशेषतः 1890 के पश्चात भारत में उग्र राष्ट्रवाद का उदय का प्रा-, प्रारंभ हुआ था तथा 1905 तक आते आते इसमें अपना, इसने अपना पूर्ण स्वरूप धारण कर लिया। देखिए दोस्तों, अठारह सौ पिचासी से लेकर अठारह सौ उन्नीस सौ पाँच तक अगर हम देखें तो जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसमें प्रमुख जो लोग थे वो उदारवादी नेता थे। लेकिन 1905 के बाद स्पष्ट रूप से एक उग्रवादी नेता सामने आते हैं। उग्रवादी नेता जो होते हैं, उग्रवाद, उग्र राष्ट्रवादी जो नेता होते हैं, वो प्रमुख रूप से 1905 के बाद से सामने आते हैं। तो सिंपल सी बात है कि स्पष्ट रूप से पूरी तरह अगर हम बात करें तो उग्र राष्ट्रवाद का उदय 1905 में हमें दिखाई देता है स्पष्ट तौर पर। हालांकि शुरुआत 1890 से हो चुकी थी, 1890 से ही उग्र राष्ट्रवाद धीरे-धीरे फैल रहा था, इसका उदय हो रहा था, लेकिन स्पष्ट तौर पर 1905 में ये दिखाई देता है। इन उग्र राष्ट्रवादियों की ये मान्यता थी कि जो स्वराज्य है, जो स्वतंत्रता का सिद्धांत है, वो मांगने से नहीं मिलेगा बल्कि संघर्ष करने से प्राप्त होगा। आगे जो भी बातें करेंगे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, तो प्लीज़ video को पूरा देखें। अब हम दोस्तों बात कर रहे हैं यहाँ पर उग्र राष्ट्रवाद का उदय कैसे हुआ, आखिर उसके क्या कारण थे, समझ में आएगा काफ़ी कुछ आपको। तो उग्र राष्ट्रवाद के उदय के कारण क्या था?
अंग्रेज, पहला कारण था कि अंग्रेजी राज्य के सही स्वरूप की पहचान। अंग्रेजों द्वारा कांग्रेस के प्रार्थना पत्रों एवं मांगों पर ध्यान न दिए जाने के कारण राजनीतिक रूप से जागृत कांग्रेस का एक वर्ग असंतुष्ट हो गया तथा वह राजनीतिक आंदोलन का दूस, कोई दूसरा रास्ता अपनाने पर विचार करने लगा। देखिए दोस्तों, उग्र राष्ट्रवाद का उदय क्यों हुआ, आखिर क्या कारण था? देखिए, पहले जो भारतीय नेता थे वो शांति के रास्ते पर, मैक्सिमम जो नेता थे वो शांति के रास्ते पर चलते हुए स्व स्वराज्य की मांग कर रहे थे या जो पहले सुधार नॉर्मल सुधारों की मांग कर रहे थे नियमों में, ठीक है, प्रशासन में सुधार की मांग होगी, नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें वो मांग करते थे सरकार से। लेकिन फिर भी अंग्रेजी सरकार के द्वारा अंग्रेजी सरकार के द्वारा कुछ खास सुधार नहीं किया गया। जो भी मांग होती थी कांग्रेस की उसको सही से पूरा नहीं किया जाता था। कई सारी मांगों को अग, मतलब कई सारी जो मांग होती थी उसको अनदेखा कर दिया जाता था। जब कांग्रेस के बहुत सारे सदस्यों को एहसास हुआ कि ये सरकार तो हमारी कुछ मांगों को पूरा ही नहीं कर रही है, तो ये प्रार्थना पत्र वगैरह या रिक्वेस्ट करना सरकार से बेकार है, तो हमें कोई दूसरा रास्ता अपनाना चाहिए जिससे कि हम सत्ता प्राप्त कर सकें या अपने देश के लोगों का जो लोगों की जो इच्छा है उसको सामने रख सकें। तो इसी के चलते उग्र राष्ट्रवाद का विचार सामने आया। मतलब ये है कि अब हमें संघर्ष करना पड़ेगा। इसके साथ ही आत्मविश्वास तथा आत्मसम्मान में वृद्धि, राष्ट्रवादियों के प्रबल यहाँ पे प्रयास होगा तो राष्ट्रवादियों के प्रयास से भारतीयों के आत्मविश्वास एवं आत्मसम्मान में वृद्धि होती गई। तिलक, अरविंद घोष और विपिन चंद्र पाल ने राष्ट्रवादी नेताओं से अपील की कि वे भारतीयों की विशेषताओं और एवं शक्ति को पहचानें। देखिए दोस्तों, अब क्या हुआ कि बहुत सारे राष्ट्रवादी नेता सामने आए जिन्होंने भारतीय लोगों में आत्मविश्वास पैदा करने का प्रयास किया। तो धीरे धीरे करके इस समय तक 1905 तक आते आते पूरी तरह भारतीय लोगों में आत्मविश्वास पैदा हो चुका था, आत्मसम्मान की जो धारणा है वो विकसित हो चुकी थी। जैसे कि अभी बहुत सारे नेताओं के आपको नाम पता होंगे, जैसे कि स्वामी विवेकानंद जी को आप ले सकते हैं। बहुत सारे जो नेता थे वो उभर कर सामने आए थे। हालाँकि स्वामी विवेकानंद जी एक बहुत बड़ी हस्ती रहते, नेता कहना सही नहीं होगा, लेकिन बहुत सारे भारतीयों ने क्या किया, उन्होंने भारतीय संस्कृति को का मतलब एक सम्मानजनक दर्जा दिलाया, भारतीय संस्कृति की अच्छाइयों को सामने रखा, बुराइयाँ भी दिखाई लेकिन साथ में अच्छाइयाँ दिखाई, जिससे कि भारतीय लोगों को अपने ऊपर गर्व हुआ। स्वामी विवेकानंद हो गए, दूसरे कई सारे नेता हो गए जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि हम एक भारतीय भारतीय हैं, इंडियंस हैं और हमें इस बात का गर्व है। तो भारतीय लोगों में आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की वृद्धि हुई, जिससे कि वो किसी दूसरे देश के शासन को स्वीकार नहीं कर सकते थे और इसी के लिए उन्होंने संघर्ष करना शुरू किया, संघर्ष की विचारधारा को अपनाया।
शिक्षा का विचार विकास। शिक्षा के व्यापक प्रसार से जहाँ एक और भारतीय तेज़ी से शिक्षित होने लगे तथा उनमें जागृति आई, वहीं दूसरी ओर उनमें बेरोजगारी एवं अर्ध बेरोजगारी भी बढ़ गई, क्योंकि शिक्षित जो पढ़े लिखे होने के होने वाले व्यक्तियों की तुलना में सरकार रोजगार के अवसरों का सृजन नहीं कर सकी। इनमें से अधिकांश वे अप, अधिकांश ने अपनी बेकारी और दयनीय आर्थिक कमज़ोर आर्थिक दशा के लिए उपनिवेशी सरकार जो सर, ब्रिटेन की सरकार थी उसको उत्तरदायी ठहराया तथा धीरे धीरे विदेशी शासन को समूल नष्ट करने के लिए उग्र राष्ट्रवाद की ओर झुकने लगे सभी। देखिए दोस्तों, एक शिक्षा का प्रसार, जैसे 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 शिक्षा का एजुकेशन का प्रसार हुआ तो पढ़े लिखे लोग बहुत ज़्यादा हो गए, लेकिन जब नौकरियाँ नहीं मिल रही थी, लोगों की आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय थी, बेकार थी, तो लोगों ने सरकार को इसके लिए सरकार को दोष दिया और कहा कि विदेशी शासन को हटाना ही हटाएँगे तभी जाकर हमें नौकरियाँ मिलेंगी या तभी जाकर हमारी आर्थिक स्थिति सुधरेगी। तो ये भी एक कारण था कि लोगों ने संघर्ष का रास्ता चुना। संघर्ष का मतलब यहाँ पे उग्र राष्ट्रवाद से मैं ले रहा हूँ। उग्र राष्ट्रवाद का मतलब दोस्तों सिंपल सा मैं बताऊँ तो यही है कि उग्र राष्ट्रवाद का मतलब है कि हम आपसे भीख नहीं मांग रहे, हमें भाई चाहिए, हमारा देश है और हमें ये जो नियम वगैरह हैं उसमें हमारे वो नियम हमारे अनुकूल होने चाहिए और हम आपसे भीख नहीं मांगेंगे, हमें चाहिए तो चाहिए, ठीक है। इसका मतलब है कि भले ही हमें संघर्ष करना पड़े, लड़ाई लड़नी पड़े, हम लड़ेंगे। तो ये उग्र होता है। उग्र मतलब थोड़ा गुस्से में रहना, क्रांति जैसा विचार होना, तो यही उग्र राष्ट्रवाद था। अब उग्र राष्ट्रवाद के उदय का एक कारण ये भी था अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का प्रभाव। इस काल में या इसी समय कई अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं ने उग ने भी उग्र राष्ट्रवाद के उदय में उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अठारह सौ अड़सठ के पश्चात जापान का विशाल औद्योगिक शक्ति के रूप में उभरना एक अत्यंत महत्वपूर्ण घटना थी। अब देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ घटनाएँ घटी जिस कारण से भी उग्र राष्ट्रवाद को थोड़ा बढ़ावा मिला। बढ़ावा ऐसे मिला या इसका उदय इसलिए भी हुआ क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखा गया कि ये जो यूरोपीय लोगों की जो प्रभुता, जो मतलब श्रेष्ठता का दावा था, ये सही नहीं था। जैसे जो यूरोपीय लोग थे, जो यूरोपीय नस्ल के लोग थे, अंग्रेज़ थे, जो हमेशा अपने आप को श्रेष्ठ मानते थे। वो कहते थे कि हमारी नस्ल, हमारे, हमारा जो मतलब नस्ल है, हम जो यूरोपीय हैं वो ज़्यादा श्रेष्ठ हैं दूसरे देशों की तुलना में। लेकिन जापान एक एशिया का देश होते हुए उसने इतनी तेज़ी से तरक्की की। इसके अलावा कई सारे छोटे देशों ने भी अंग्रेजी सेनाओं को मतलब बहुत ज़्यादा पराजय दिया या जो यूरोपीय देश थे उनका सामना किया था कई सारे छोटे देशों ने भी। तो इससे ये स्पष्ट हो गया कि अंग्रेज या हो गए या ब्रिटेन के जो लोग हैं वो श्रेष्ठ नहीं हैं, हम लोग भी जो भारतीय हैं वो भी श्रेष्ठ हैं। श्रेष्ठ का मतलब हम भी समान हैं, हमारे अंदर किसी प्रकार की कमी नहीं है, हम भी अंग्रेज़ों को हरा सकते हैं। ये विचार अब आया, अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं ने ये सिद्ध कर दिया कि अंग्रेज़ों को भी हराया जा सकता है।
बढ़ते हुए पश्चिमीकरण के विरुद्ध प्रतिक्रिया। अब क्या हुआ कि उग्र राष्ट्रवाद के उदय का एक कारण ये भी था कि पश्चिमीकरण बहुत ज़्यादा हो रहा था। अब सरकार ने ऐसी नीतियों को फॉलो किया था जिसके कारण पूरे देश में, भारत में पूरे यूरोपीय जो विचार था वो काफ़ी तेज़ी से फैल रहा था। यहाँ तक कि जो एजुकेशन सरकार ने दी थी उसमें जो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट था, जो यूरोपीय जो विचार थे उनको पढ़ाया जाता था, प्लेटो, अरस्तु, इनको पढ़ाया जाता था। और आज भी ऐसा है कि आज भी हमें भारतीय ज्ञान से ज़्यादा यूरोपीय ज्ञान हमारे पास ज़्यादा है। इंडियन पॉलिटिकल थॉट की अगर हम बात करें तो उतना नॉलेज हमारे पास नहीं जितना कि यूरोप की है। क्यों? क्योंकि अंग्रेज़ों के टाइम पर हमने इसकी ज़्यादा स्टडी करी और वो आज भी चल रही है। हालाँकि ये तो एजुकेशन की बात हो गई, लेकिन फिर भी पश्चिमीकरण मतलब पहनावे से लेकर हर चीज़ में सामान वगैरह सब विदेशी बेचा जा रहा था। तो पश्चिमीकरण हो रहा था, विदेशी संस्कृति को बढ़ाया जा रहा था भारत में। कई सारी ईसाई मिशनरियाँ भारत में काम कर रही थी। इस और इन सभी कारण से इसका विरोध करते हुए उग्र राष्ट्रवाद सामने आया। यहाँ पे लिखा है कुछ कि नवीन राज राष्ट्रवादी नेताओं ने राष्ट्रवादी नेताओं के राष्ट्रवादी नेताओं ने बढ़ते हुए पश्चिमीकरण पर गहरी चिंता व्यक्त की, क्योंकि भारतीय राजनीतिक चिंतन एवं समाज में पश्चिमी प्रभाव उत्तरोत्तर बढ़ता जा रहा था। भारत का सांस्कृतिक पहलू भी इससे अछूता ना रहा। इससे भारतीय संस्कृति के पाश्चात्य संस्कृति में विलीन होने का खतरा पैदा हो गया। मतलब ये कि भारतीय संस्कृति के लिए खतरा पैदा हो गया था। जो यूरोपीय, जो पाश्चात्य, जो यूरोपीय संस्कृति थी वो ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रही थी और भारतीय संस्कृति के लिए खतरा पैदा हो गया था। इसलिए भी भारतीय नेताओं ने इसका विरोध करना शुरू किया और इसके विरोध में एक उग्र राष्ट्रवाद सामने आया। इसके साथ ही उदारवादियों की उपलब्धियों से असंतोष। युवा, जो युवा थे राष्ट्रवादी कांग्रेस, युवा राष्ट्रवादी कांग्रेस के पहले 15-20 वर्षों की उपलब्धियों से संतुष्ट नहीं थे। वे कांग्रेस की क्षमा याचना एवं शांतिपूर्ण प्रतिवाद की नीति के तीव्र आलोचक थे। उनका मानना था कि अंग्रेजी साम्राज्यवाद को इस तरह की नीतियों से कभी भी समाप्त नहीं किया जा सकता। उदारवादियों की इस नीति को उन्होंने राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी। वे स्वतंत्रता प्राप्ति हेतु उग्र आंदोलन चलाए जाने के पक्षधर थे। अब जो युवा लोग थे, जो यंग लोग थे भारत के, वो राष्ट्रवादी कांग्रेस के जो शुरुआती काम थे उससे संतुष्ट नहीं थे। जैसे कि जो लगभग 20 वर्ष तक कांग्रेस के द्वारा जो उदारवादी सदस्य थे कांग्रेस में, उनके द्वारा जो भी मांग प्रस्तुत की जाती थी सरकार के सामने, उससे संतुष्ट नहीं थे जो युवा लोग थे। वो वो चाहते थे कि नहीं, हमें आज़ादी तभी मिलेगी जब हम संघर्ष करेंगे, हम मांगेंगे नहीं कुछ। और ये जो उदारवादी हैं, भले ही वो रिक्वेस्ट करते हैं तो उन्हें क्या मिल गया। युवाओं का मानना था कि आपने जो उदारवादी लोग हैं उन्होंने इतनी रिक्वेस्ट की है अंग्रेजी सरकार से, लेकिन आपको क्या मिला। तो उदारवादियों की जो उपलब्धियां थी वो भी कुछ खास नहीं थी, उसमें भी असंतोष था। अगर उदारवादियों को उपलब्धियां अच्छी अच्छी मिली होती तो सभी उदारवाद के रास्ते पर चलते और सभी नर्म होते हुए बिना लड़ाई झगड़ा का के बारे में सोच सोचे हुए सभी फिर आराम से मतलब मांग करते, याचिका दायर करते, लेकिन उदारवादियों की उपलब्धियाँ असंतोषजनक थी, जिसके कारण कई लोग, कई युवा संतुष्ट नहीं थे और फिर उन्होंने उग्र राष्ट्रवाद का समर्थन किया। तो वापस से थोड़ा सा कंक्लूड करते हैं। तो सिंपल सी बात थी, उदारवादी सदस्य थे, लेकिन अब उदारवादी सदस्यों की उपलब्धियाँ कुछ खास नहीं थी, इसलिए कुछ उग्रवादी सदस्य आ गए। ठीक है, उग्र, उग्रवादी सदस्यों का मुख्य एजेंडा यही था कि जो जो भारतीय संस्कृति है उसको बढ़ावा दिया जाए, पश्चिमीकरण का विरोध किया जाए और शांति वगैरह के स्थान पर हमें संघर्ष की नीति अपनानी है। संघर्ष का मतलब दोस्तों ये भी नहीं है कि हम पूरा हथियार उठा लेंगे, मतलब यह है कि अब हमें गुस्से में रहना है, ये नहीं कि हम रिक्वेस्ट करें, भीख मांगे, ऐसा कुछ भी नहीं। अब हमें रहना है कि अकड़ कर रहना है, हमें गर्व से रहना है कि हम भारतीय हैं और हमारा ये देश है, हमें ऐसे रहना है। ये उग्रवादियों उग्रवादियों के विचार थे कि अब हम मांगेंगे नहीं, हम अच्छा मतलब संघर्ष करेंगे जिससे कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो परेशान हो। हम ब्रिटिश गवर्नमेंट गवर्नमेंट का साथ नहीं देंगे, क्योंकि जो उदारवादी थे वो साथ देने की बात कर रहे थे कि ब्रिटेन की गवर्नमेंट का हम साथ देंगे और साथ देंगे अगर ब्रिटेन की गवर्नमेंट का, तो ब्रिटेन की सरकार हमारे यहाँ, हमारे देश में काफ़ी अच्छी अच्छी नीतियाँ लागू करेगी और हमारा साथ देगी। लेकिन उदार उग्रवादियों ने साफ तौर पर इनकार किया कि हम ब्रिटेन के किसी भी काम का मतलब समर्थन ही नहीं करेंगे, हम देश में उनको हमेशा परेशान करेंगे बस, ताकि वो हमारा देश छोड़कर चले जाएं। यही उग्रवादियों की नीतियाँ थी। और उग्रवाद का उदय क्यों हुआ, मैं, मैंने आपको समझा दिया। उग्रवाद का उदय क्यों हुआ, तो मेनली यही कारण है कि अंग्रेजों की जो नीतियाँ थी वो सही नहीं थी, आत्मविश्वास लोगों में पैदा हो गया, शिक्षा का प्रसार हुआ, बेरोजगारी बढ़ रही थी और अंग्रेजी शासन को इसका दोष दिया गया। अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव से पता चला कि जो अंग्रेज हैं वो अपराज्य, मतलब कि ऐसा नहीं है कि वो हारेंगे ही नहीं, हार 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 सकते हैं, अगर हम एकजुट होकर उन्हें हराएंगे तो वो हार जाएंगे। इसके अलावा पश्चिमीकरण हो रहा था, तेज़ी से यूरोपीयकरण हो रहा था, जिसका विरोध किया गया और उदारवादियों की उपलब्धियां कुछ खास नहीं थी, इसलिए उग्र राष्ट्रवादी लोगों की संख्या बढ़ती गई। तो यहाँ तक हमने बात कर ली। अब हम बात करते हैं, यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन। ये क्या था, इसको आपको थोड़ा सा समझना है। देखो, स्वदेशी आंदोलन का जन्म विभाजन विभाजन विरोधी आंदोलन से हुआ, जो ब्रिटिश सरकार के बंगाल विभाजन के विरोध से प्रारंभ हुआ। देखो दोस्तों, क्या हुआ कि 1903 में 1903 में ब्रिटेन की गवर्नमेंट के द्वारा घोषणा की गई कि जो बंगाल है, आज का बांग्लादेश मिला लो, पश्चिम बंगाल मिला लो पूरा, और बिहार का बहुत सारा एरिया मिला लो, झारखंड वगैरह का एरिया काफ़ी मिला लो, तो काफ़ी बड़ा एक बंगाल का एक बंगाल प्रेसिडेंसी बनती है, बंगाल राज्य उस समय हुआ करता था। तो ये जो बंगाल राज्य था बड़ा सा, इसके विभाजन की बात की गई। 1903 में एक घोषणा की गई कि हम इसका विभाजन करने की कोशिश करेंगे। और फिर 1905 में स्पष्ट रूप से पूरी तरह रूपरेखा वगैरह तैयार करते हुए घोषणा कर दी गई कि बंगाल का विभाजन कर दिया गया है, ये ये एरिया है, बंगाल का विभाजन कर दिया गया। हालांकि वो बात अलग है कि काफ़ी आंदोलनों के बाद इसको रद्द भी किया गया, लेकिन फिर भी बंगाल का विभाजन हुआ था।
अब बंगाल का विभाजन होने के कारण उसी का विरोध करते हुए ये स्वदेशी आंदोलन चला, ये बहिष्कार आंदोलन चला कि पहले बात तो जो उग्र राष्ट्रवादी लोग थे उनके द्वारा स्पष्ट रूप से इस बंगाल विभाजन का विरोध किया गया, काफ़ी कड़ा विरोध इनके द्वारा किया गया था। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर एक आंदोलन शुरू होता है जिसे हम स्वदेशी आंदोलन के नाम से जानते हैं। अब ये है क्या, ऐसे समझिए, सिंपल सी बात है। स्वदेशी मतलब हमारे देश की जो भी वस्तुएँ हैं उन्हीं वही खरीदी जाएँगी, हम अपनी वस्तुओं का ही उपयोग करेंगे और जो विदेश से आने वाला जो भी सामान है उसका बहिष्कार करेंगे, ठीक है, उसका त्याग करेंगे। यही था स्वदेशी आंदोलन। ज़्यादा अभी डीप में नहीं जाना, इतना इनफ है। अब हम बात करते हैं कांग्रेस की स्थिति क्या थी इस टाइम पर जब 1905 में बंगाल का विभाजन किया गया, क्योंकि मैंने आपको बताया कि बंगाल का विभाजन का विरोध सबसे ज़्यादा किसके द्वारा किया गया, उग्र राष्ट्रवादियों के द्वारा। क्योंकि उग्र राष्ट्रवादी तो सरकार का समर्थन बिल्कुल भी नहीं करने के समर्थन में थे कि हमें सरकार का, सरकार के काम का समर्थन नहीं करना। और पहली बात, बंगाल जैसे, जैसा कोई विभाजन है तो वो देश के लिए हितकारी नहीं था, देश के लिए काफ़ी मतलब देश के लिए एक नुकसानदायक चीज़ थी बंगाल का विभाजन। तो इन सभी के कारण इसका काफ़ी उग्रवादी नेताओं के द्वारा इसका विरोध किया गया था। कहने का मतलब है कि अब स्पष्ट तौर पर कांग्रेस के अंदर जो कांग्रेस पार्टी थी उसके अंदर स्पष्ट तौर पर दो विचारधाराएँ साफ-साफ दिखाई दे रही थी। उनके बीच संग, उनके बीच आपस में, आपस में मतभेद भी काफ़ी बढ़ रहा था, एक उग्रवादी एक उदारवादी। तो आपस में अब बंगाल के विभाजन के मुद्दे जैसे कई सारे जो मुद्दे थे उनको लेकर काफ़ी मतभेद हो रहा था। तो अब यही टाइम पीरियड है, 1905 के आसपास का टाइम पीरियड है। अब इस टाइम पीरियड के दौरान कांग्रेस की क्या स्थिति थी इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, क्या स्थिति थी कांग्रेस की। 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में निम्न दो प्रस्ताव पारित किए गए। पहला प्रस्ताव था कर्जन की प्रतिक्रियावादी नीतियों एवं बंगाल विभाजन की आलोचना करना। प्रतिक्रियावादी नीतियां मतलब कर्जन ने कई सारी कठोर, कर्जन वायसराय थे उस समय, तो उन्होंने कई सारे कठोर नीतियां लागू की थी। बंगाल के विभाजन की आलोचना करना। इसके अलावा बंगाल में बंग भंग विरोधी अभियान तथा स्वदेशी अभियान को समर्थन देना। देखिए, नॉर्मली कांग्रेस के सभी सदस्यों ने बंगाल की विभाजन, विभाजन की आलोचना की थी। अगर स्थिति की बात करें तो 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा अध्यक्षता की जाती है कांग्रेस की, और इस अध्यक्षता में या इस अधिवेशन में 1905 के अधिवेशन में कांग्रेस की जब मीटिंग होती है तो 1905 में तो कांग्रेस में दो प्रस्ताव पारित किए जाते हैं। एक ये किया जाता है कि कर्जन के द्वारा जो नीतियां लागू की जा रही हैं उसका विरोध किया जाएगा और बंगाल विभाजन की आलोचना की जाएगी। इसके साथ ही एक बंगाल को जोड़े रखने के लिए बंगाल में बंग भंग विरोधी आंदोलन और स्वदेशी अभियान को समर्थन दिया जाएगा। ये चीज़ें स्पष्ट तौर पर 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले, गोखले की अध्यक्षता में जो अधिवेशन हुआ था उसमें पारित की गई थी।
इस संबंध में उग्रवादी राष्ट्रवादी यथा बाल गंगाधर तिलक, जैसे कि बाल गंगाधर तिलक हो गए, लाला लाजपत रॉय हो गए, राय बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष, ये जो प्रमुख लीडरों के नाम लिए ना मैंने, ये प्रमुख रूप से उग्रवादी थे। उग्रवादी मतलब स्पष्ट तौर पर इन्हें संघर्ष के लिए इन्होंने मतलब इनका मानना था कि संघर्ष हमें डायरेक्टली करना चाहिए, विरोध करना चाहिए सरकार का। घोष इन लोगों का मत था कि विरोध अभियान का प्रसार बंगाल से बाहर पूरे देश में हो तथा इस विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार तक ही सीमित, इसे विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार तक ही सीमित ना रखकर पूर्ण स्वतंत्रता संघर्ष के रूप में चलाया जाए, जिससे पूर्ण स्वराज्य पूरी तरह स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त किया जा सके। किंतु इस समय कांग्रेस में नरम पंथियों का प्रभुत्व था तथा वे इसे बंगाल के बाहर चलाए जाने के पक्ष में नहीं थे। धीरे धीरे उदारवादियों एवं उग्रवादियों में विभिन्न विषयों पर मतभेद निरंतर बढ़ते गया, जिसके परिणति 1907 के सूरत अधिवेशन में हुई, जब कांग्रेस दो धड़ों में विभक्त हो गई। इस विभाजन को का स्वदेशी अभियान एवं अन्य तात्कालिक आंदोलनों पर गंभीर प्रभाव पड़ा। अब देखिए, बंगाल में ही ये जो बंगाल विरोधी आंदोलन था, ये बंगाल तक ही सीमित रखने पर ज़्यादा समर्थन किया नरमपंथियों ने। जो उदारवादी थे उन्हें नरमपंथी भी कहा जाता है। तो जो उदारवादियों का प्रभुत्व था 1905 में भी, तो इन्होंने समर्थन किया कि जो बंगाल विरोधी आंदोलन है, मतलब बंगाल के विभाजन विरोधी आंदोलन है, उसको बंगाल तक ही सीमित रखा जाए। लेकिन जो उग्रवादी नेता थे कांग्रेस के, वो कह रहे थे कि नहीं, पूरे देश में इस आंदोलन को फैलाया जाना चाहिए और पूरे देश में हमें पूरी स्व, पूर्ण स्वतंत्रता का विचार फैलाना चाहिए कि अब हम पूरी तरह स्वतंत्रता चाहते हैं, अंग्रेजों के शासन को पूरी तरह उखाड़ना चाहते हैं। लेकिन मतभेद बढ़ता गया क्योंकि नरमपंथी चाहते थे कि हम अपने आंदोलन को बस बंगाल तक सीमित रखें, बंगाल विरोधी आंदोलन को, लेकिन उग्र उग्रवादी ऐसा नहीं चाहते थे, चाहते थे कि वो पूरे देश में हो। इसके अलावा कई सारे और भी टॉपिक आए, और भी कई सारे विषय आए जिस पर मतभेद बढ़ता ही चला गया। और फिर जब सूरत अधिवेशन हुआ तो सूरत अधिवेशन में कांग्रेस स्पष्ट तौर पर दो गुटों में बढ़ गया, एक उग्रवादी और एक उदारवादी। तो उदारवादी और उग्रवादी स्पष्ट तौर पर दो गुटों में बढ़ गया। इनके अंदर की जो एकता थी, पहले जो एक होकर रह रहे थे, वो पूरी तरह अलग हो गए, दोनों अलग अलग कार्य करने लगे। उदारवादी अपना अलग और और उग्रवादी अपना अलग कार्य करने लगे। इससे कई सारे प्रभाव आंदोलनों पर पड़ा इसका। तो कांग्रेस की स्थिति को हमने देख लिया कि बंगाल आंदोलन हुआ था, स्वदेशी जो आंदोलन चल रहा था उस दौरान कांग्रेस दो गुटों में बट गई, कांग्रेस का विभाजन हो गया। अब ये जो उग्रवादी थे, इनके द्वारा संघर्ष का एक नया स्वरूप तैयार किया गया था, इसको थोड़ा समझते हैं। ठीक है, हमने उदारवादियों के बारे में काफ़ी बातें कर ही ली थी ऑलरेडी फर्स्ट लेक्चर में। अब उग्रवादियों के द्वारा जो मतलब चीज़ें अभियान किए गए वो कैसे, क्या रूप था उनका, इसको समझते हैं। तो उग्रवादी नेताओं के द्वारा, उग्र राष्ट्रवादी नेताओं के द्वारा संघर्ष को एक नया रूप दिया गया, वो क्या था इसे समझिए। तो इनके द्वारा जो अभियान चलाया गया उसमें विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार शामिल था उग्रवादियों के द्वारा।
बहिष्कार किया गया। जनसभाएँ एवं विरोध प्रदर्शन किए गए। स्वयंसेवी संगठनों एवं समितियाँ गठन, समितियों का गठन किया गया। स्वयंसेवी संगठन जो एनजीओ वगैरह होते हैं, जो खुद चल सकते हैं, अपने पैसे पर चल सकते हैं, ऐसे एनजीओ वगैरह की स्थापना की गई, संगठन ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए जो पूरे देश में प्रचार करें स्वतंत्रता का। आत्मविश्वास और आत्मशक्ति की भावना पर बल दिया गया। स्वदेशी या राष्ट्रीय शिक्षा का कार्यक्रम चलाया गया, मतलब जो स्थानीय शिक्षा है वो दी जाए, शिक्षा का कार्यक्रम चलाया गया। और जो स्पेशली जो भारतीय, कई सारे भारतीय लोग सामने आए इस दौरान, उन्होंने अपने पैसा, अपना पैसा खर्च कर कर या कई सारे भारतीय लोगों ने मिलकर अपना पैसा खर्च कर कर इकट्ठा करके शिक्षा में उसे खर्च किया ताकि शिक्षा का प्रसार हो सके। स्वदेशी या देशज उद्योगों को प्रोत्साहन, जो कुटीर उद्योग थे, जो छोटे उद्योग थे, जो अपने देश के उद्योग थे, उनको प्रोत्साहन देने का इन्होंने समर्थन किया, प्रोत्साहन देने का प्रयास किया। तो उग्रवादियों के द्वारा यहाँ पर आप जितनी भी चीज़ें देखेंगे वो सारी चीज़ें सरकार के विरोध में थी, ठीक है, स्पष्ट तौर पर। उदारवादियों ने ऐसा नहीं किया। उदारवादी सरकार को नाखुश नहीं करना चाहते थे। यहाँ पे आप ध्यान देना, जैसे कि विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार का मतलब क्या था? विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का मतलब था कि सरकार से दुश्मनी मोल लेना। लेकिन उदारवादियों ने ऐसा नहीं किया। उग्रवादियों ने कहा कि नहीं, हम लेंगे दुश्मनी, क्योंकि हमारा देश है और हम नहीं चाहते विदेशी वस्तु यहाँ पर आए, क्योंकि विदेशी वस्तु से हमारे देश में नुकसान होता है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं संघर्ष को एक नया रूप दिया गया उग्रवादियों के द्वारा। यहाँ पे अभी हमें मुस्लिम लीग की बात करनी है, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात कर, कर लेते हैं। देखो दोस्तों, फर्स्ट लेक्चर और सेकंड लेक्चर को देखने के बाद यकीन मानो आपको नरमपंथी जो उदारवादी हैं, जो उग्रपंथ उग्रवादी हैं, उन दोनों के बीच का अंतर काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया, इसलिए अंतर अलग से समझाने की ज़रूरत नहीं है, समझ में आ गया है आपको, आपको बस समझना था। लेकिन एक चीज़ याद रखना, आपके एग्जाम में चाहे नरमपंथी लिखा हो चाहे उदारवादी लिखा हो, मतलब समझ जाना, दोनों का मतलब एक होता है। कई बार आपको उदारवादी की जगह नरमपंथी या गर्म या नरम दलीय नेताओं के रूप में वो क्वेश्चन में दे सकता है। उग्र राष्ट्रवादी नेता को चरमपंथी भी कहा जाता है, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। कई बार एग्जाम हिंदी में हमेशा यही होता है कि कई बार वर्ड का इधर उधर कर दिया जाता है, पर्यायवाची शब्द डाल दिए जाते हैं। अब हमें यहाँ पे मुस्लिम लीग की स्थापना से संबंधित थोड़ी सी बात करनी है, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा बात नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग की स्थापना का इतिहास बंगाल विभाजन से जुड़ा हुआ है। भारतीय मुसलमानों के अधिकारों को संरक्षण देने के लिए 30 दिसंबर 1906 को आगा खां, ये नाम है आगा खां, ढाका के नवाब और नवाब मोहसिन उल हक के निर्देशन में, इनके डायरेक्शन में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी, ठीक है। 30 दिसंबर लगभग लास्ट दिन होता है ना, 30 31 दिसंबर होता है, तो लगभग लास्ट साल का लास्ट जो समय था बिल्कुल 1906 में आगा खां ढाका का एक नवाब थे और मोहसिन उल हक थे, ये प्रमुख लोग थे जिनके डायरेक्शन में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। पहले पहल ब्रिटिश सरकार ने इसका काफ़ी समर्थन किया, जब लेकिन जब इसने स्वशासन का विचार रखा तो इसने उसको अपना समर्थन देना वापस ले लिया, समर्थन वापस ले लिया।
1908 में लीग का अमृतसर अधिवेशन हुआ, इस जिसमें अध्यक्षता सर सैयद अहमद ईमान इमाम ने की। उन्होंने वहां पृथक मुस्लिम मतदाताओं की मांग रखी, जिसे 1909 में मॉर्ले मिंटो सुधार द्वारा स्वीकार कर लिया गया। अब यहाँ पर देखिए, सर सैयद अहमद इमाम के द्वारा एक अधिवेशन किया गया था मुस्लिम लीग का 1908 में अमृतसर में, जिसमें उन्होंने मांग की थी कि मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था होनी चाहिए और 1909 के अधिनियम में सरकार ने इसको शामिल किया और मुस्लिमों के लिए एक पृथक निर्वाचन व्यवस्था को लाया और ये एक बड़ा कारण था जिसके कारण भारत का विभाजन भी हुआ आगे चल के। मुस्लिम लीग की स्थापना का मुख्य उद्देश्य ब्रिटिश सरकार के प्रति भारतीय मुसलमानों की वफादारी को बढ़ावा देना था। इसका निर्माण भारतीय मुस्लिमों के राजनीतिक व अन्य अधिकारों को संरक्षण देना तथा सरकार के समक्ष अपनी इच्छा एवं आकांक्षाओं को प्रस्तुत करने के लिए किया गया था। देखिए दोस्तों, अगर नॉर्मली बात करी जाए, अभी ज़मीनी स्तर पर अगर ना देखा जाए, नॉर्मली देखा जाए तो मुस्लिम लीग की स्थापना इसीलिए की गई थी जो मुस्लिम जो व्यक्ति रहे थे, इस्लाम धर्म को फॉलो करने वाले जो व्यक्ति थे, उनके हित को, उनके इंटरेस्ट को सामने रखा जा सके। क्योंकि बहुत सारे मुस्लिमों को लग रहा था कि ये जो नेता हैं, जो प्रमुख नेता हैं भारत के अंतर्गत, वो मुस्लिमों की एक तरह से अनदेखी कर रहे हैं, मुस्लिमों, मुस्लिम विचारों की थोड़ा अनदेखी हो रही है, इसलिए भी मुस्लिम लीग की स्थापना की गई ताकि जो मुस्लिम वर्ग था उसके इंटरेस्ट को सामने रखा जा सके सरकार के। तो लेकिन ये चीज़ें थी, गलत नहीं थी, सही था, लेकिन फिर भी मुस्लिम लीग की जो स्थापना है दोस्तों, उसके पीछे अंग्रेज़ों का एक विभाजन का सिद्धांत, जो विभाजन की जो नीति थी वो छुपी हुई थी, विभाजन की नीति छुपी हुई थी। और इसी के चलते फिर आगे चलकर हम देखते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत का विभाजन भी होता है। ऐसा था कि अंग्रेज़ों ने भारत में विभाजन वाली विभाजन का खेल खेला, मतलब बांटो और राज करो। अंग्रेज़ों की नीति थी डिवाइड एंड रूल, ठीक है। डिवाइड एंड रूल के अंतर्गत अंग्रेज़ों ने मुस्लिमों को अलग से लीग बनाने के लिए प्रोत्साहित किया ताकि एक तरफ कांग्रेस और एक तरफ मुस्लिम लीग दोनों आमने सामने आ जाएं, क्योंकि कांग्रेस उस समय प्रबल हो रही थी, आगे बढ़ रही थी। तो मतलब कहने का यही है कि डिवाइड एंड रूल की नीति के तहत ये सारी चीज़ें की गई थी, जो कि देश के लिए हानिकारक ही सिद्ध हुई आगे चलकर। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक सारी बातें आपको समझ में आई होंगी और यहाँ तक आपका पूरा चैप्टर ख़त्म होता है। सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो comment करके एक बार ज़रूर बताना। Thank you.